Hello everyone, Suyash Kate ji का मेरे पास कमेंट आया है। वो मुझसे कहते हैं कि Activa 6G में मेरे मेन स्टैंड से बहुत ज़्यादा साउंड आता है। मैंने चेक किया कि उसका रबर बुश भी ठीक है, लेकिन फिर भी उसमें प्ले आता है। मैंने उनको रिप्लाई दिया, ओके मैं वीडियो ज़रूर बनाऊँगा ब्रदर। एक्चुअली वो ये कह रहे हैं कि उनका जो स्टैंड है, अब मेन स्टैंड है, बुश वाली प्रॉब्लम तो सीधी सी बात है कि वो मेन स्टैंड की ही बात कर रहे हैं। तो उनके मेन स्टैंड से काफ़ी ज़्यादा साउंड है, जबकि उन्होंने चेक भी किया है कि उनका जो बुश है वो प्रॉपर है। अब देखिए, मैं आपको बताता हूँ कि एक्चुअली साउंड का रीज़न क्या होता है। अब देखिए, बुश मैं बताऊँ एक्चुअली क्या होता है, तो आप देखेंगे ये वाली, ये जो रबर पैडिंग लगी रहती है वो जाके यहाँ पास, मतलब ये इंजन के यहाँ पास लगता है। आप देखिए ये दाग होंगे दो दो ठो, तो ये बुश यहाँ पे जाके अटक जाती है। तो अगर ये बुश प्रॉपर है फिर भी साउंड उनको आ रहा है, उन्होंने चेक किया कि मेन स्टैंड में प्ले काफ़ी ज़्यादा है। प्ले इन द सेंस ये होता है कि मतलब ये जो मेन स्टैंड है वो काफ़ी ज़्यादा फ्री है, यानी काफ़ी ज़्यादा ढीला है, काफ़ी ज़्यादा लूज़ है। तो एक्चुअली मैं उनको बता दूँ कि जो आपका मेन स्टैंड है ये पूरा निकलेगा, मतलब शोरूम जाइएगा तो शोरूम जाके बोलेगा कि मेरा मेन स्टैंड जो काफ़ी ज़्यादा प्ले आता है एंड काफ़ी ज़्यादा साउंड क्रिएट करता है। तो एक्चुअली वो क्या करेंगे, ये पूरा आपका जो मेन स्टैंड है ये पूरा यहाँ से निकल जाएगा। आप देखेंगे ध्यान से तो ये पूरा यहाँ से निकल जाएगा, यहाँ से ओपन होकर ये पूरा निकल जाएगा। अब निकलवाने के बाद आपको क्या करना है कि इसके अंदर, इसके अंदर आपको इसके अंदर एक रॉड वॉड मिलेगी, या तो फिर हो सकता है कि रॉड नहीं मिलेगी तो इसके अंदर आपको प्रॉपर तरीके से ग्रीसिंग करवानी है। इसके अंदर आप ग्रीसिंग कैसे करवाएंगे, लंबा वाला जो पेचकस आता है, लंबे वाले पेचकस से पूरी तरीके से ग्रीस लगाएंगे एंड इसके अंदर पूरी ग्रीस को आप रिलीज करेंगे, यानी कि चिपकाएंगे इसके अंदर ग्रीस को। ग्रीस चिपकाने के बाद वो पूरा चेक करेंगे कि कोई सा नट बोल्ट जो है वो लूज या फिर कोई नट बोल्ट गिर तो नहीं गया है, क्योंकि इसका रीज़न सिर्फ यही होता है कि अगर कोई नट बोल्ट गिर गया है या फिर कोई चीज़ लूज है, इसी वजह से आपकी जो यहाँ पे साउंड क्रिएट होती है और ये जो काफ़ी ज़्यादा लूज हो जाता है। अगर बहुत ही ज़्यादा लूज है तब तो फिर कोई बहुत बड़ा इशू होगा, लेकिन अगर हल्का फुल्का प्ले आता है, मतलब कि प्ले आ रहा है, मतलब लग रहा है कि लूज है, तो ये पूरा स्टैंड ओपन होगा। स्टैंड पूरा ओपन करने के बाद आप खुद चेक कीजिएगा कि जो स्प्रिंग है, मैं आपको मैं स्प्रिंग दिखाता हूँ कि एक्चुअली स्प्रिंग किधर है। तो ये देखिए, ये वाली कभी-कभी क्या होता है कि जो स्प्रिंग है ना ये उतर जाती है। अब जब ये जब स्प्रिंग उतर जाती है तो दिक्कत क्या होता है, ये काफ़ी ज़्यादा लूज हो जाता है, इसमें काफ़ी ज़्यादा प्ले आता है एंड जब प्ले आता है तो ये जब मेन स्टैंड ये जो अपने जब इंजन से लड़ता है तो ये काफ़ी घर घर वाइब्रेशन क्रिएट करता है। एंड जब ये वाइब्रेशन क्रिएट करता है, देखिए अगर ज़्यादा लूज होगा तब भी वाइब्रेशन क्रिएट करेगा, ज़्यादा टाइट होगा तब भी वाइब्रेशन क्रिएट करेगा। देखिए लूज होने पे क्यों क्रिएट करेगा, जब ये लूज होगा तो जब गाड़ी नॉर्मल चलेगी तो ये नीचे हो जाएगा, ऊपर हो जाएगा, नीचे हो जाएगा, ऊपर, क्योंकि लूज है ये, तो इसको खुद को नहीं पता मेरे को जाना कहाँ है, तो ये लूज रहेगा तो ये इंजन से लड़के काफ़ी ज़्यादा आवाज़ क्रिएट करेगा। एंड अगर टाइट होगा तो ये इंजन से चपका रहेगा, तो इंजन से जब चपका रहेगा तो काफ़ी ज़्यादा घर्र करके आवाज़ करेगा। तो इसका मेन तरीके से फिक्स होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आपको चेक कर लेना है कि जो स्प्रिंग लगी हुई है वो प्रॉपरली लगी हुई है कि नहीं लगी हुई है।
एंड मैं आपको बताऊँ कि इसमें प्रॉपर आपकी जो है मेन स्टैंड में ग्रीसिंग होगी। ग्रीसिंग करवाने के बाद आपको मतलब अंदर के मतलब पूरा अंदर से मतलब जो रॉड लगी हुई है उसके पूरे अंदर तक आपको ग्रीसिंग करवानी है। ग्रीस लगवाने के बाद आपको पूरा चेकआउट करवाना है कि कौन सा आपका नट बोल्ट जो है वो लूज है या फिर इसका नट बोल्ट गिर चुका है। स्प्रिंग चेक करवा लीजिए कि स्प्रिंग ये वाली जो आपकी लगी हुई काफ़ी अगर लूज हो गई है तो प्रॉब्लम वाली बात है, तो नई स्प्रिंग लगेगी। एंड अगर स्प्रिंग ठीक है ये वाली, वो खुद बताएंगे कि स्प्रिंग वाली ओके है तो इसी को लगवा लीजिएगा, वरना स्प्रिंग चेंज करवा लीजिएगा। आपकी जो मेन स्टैंड की साउंड की प्रॉब्लम है वो प्रॉपर तरीके से ठीक हो जाएगी। बस होता यही है कि काफ़ी ज़्यादा टाइट और लूज होने की वजह से मेन स्टैंड जो है काफ़ी ज़्यादा साउंड क्रिएट करता है। होप सो आपको वीडियो के माध्यम से कुछ जानने को जरूर मिलेगा। Thank you so much for watching, love you all guys.